और सम्राट चौधरी जी बांध के घूम रहे थे मुरेठा और अभी बन गए nitish.Kumar के लंगोटा।
जी।
कि nitish.Kumar के लिए भाजपा का दरवाजा हमेशा के लिए बंद है, दोबारा कभी सपना भी ना सोचे कि मेरे साथ में वो आएंगे। क्या हुआ है?
फिर से दरवाजा खुल गया सर।
खुला हुआ ही है और उस दरवाजा से कब वो निकल जाएंगे। उनका पहला बयान था मिट्टी में मिल जाएंगे, भाजपा में नहीं जाएंगे, पुनः चले गए।
ये भी नहीं पता। और अभी भी
दोबारा दोबारा महागठबंधन की सरकार बनी। फिर आपके जैसे मीडिया भाई ने उनसे सवाल किया कि सर आप तो बोले थे मिट्टी में मिल जाएंगे, भाजपा में नहीं जाएंगे। तो अब उन्होंने क्या बयान दिया, मर जाना कबूल है, मर जाना कबूल है, लेकिन भाजपा में प्रयोग किया गया, जो कि उनसे सीनियर हैं, उम्र में बड़े हैं, और उनको तुम ताम जैसी भाषाओं का तुमको हम बना दिए, तुम कुछ नहीं था, तुम उस लायक नहीं था, तुम गधा हो, तुम क्या क्या नहीं शब्द का प्रयोग किए।
कबूल है। सबसे नहीं जी। बहुत सारे ऐसे वार्तालाप जो किए सदन में
और वैसी परिस्थिति में आज मांझी जी भी उसी के साथ हैं।
उनके साथ। नमस्कार सर।
नमस्कार, और KDL News के सभी दर्शकों को मेरा नमस्कार।
सर जैसे अभी bihar में देख रहे हैं, अभी पहले गठबंधन थे आरजेडी के साथ, लेकिन nitish.Kumar बार बार पलटी मार रहे हैं, तो इन पे आपका क्या विचार है nitish.Kumar के ख्याल?
जब nitish.Kumar के बारे में आप पूछते हैं कि पलटी मार रहे हैं तो कोई नई बात थोड़ी है। आप एक बच्चा से भी पूछिएगा तो बता देगा, उनका तो यही आदत ही रहा है। और इससे कहीं ना कहीं पूरे bihar का नाम पूरे देश में धूमिल हो रहा है, पूरे bihar को एक हीन दृष्टि से देखा जा रहा है, लोकतंत्र का पूरी तरह से एक मजाक बनाया जा रहा है। और इससे आने वाली पीढ़ी में जो युवाओं को, अ, जिनको राजनीति में दिलचस्पी है, जिनको इच्छा है कि हम राजनीति में आ करके अपनी भागीदारी पेश करें, वो कहीं ना कहीं असमंजस स्थिति में है कि अगर ऐसी परिस्थिति रही तो कौन चाहेगा कि हम राजनीति में आए और अच्छा काम करें। इन्होंने एक बार नहीं, दो बार नहीं, तीन बार नहीं, चौथी बार कि पांचवीं बार हो गई। और हमें तो अभी भी उन पे पूर्ण विश्वास नहीं हो रहा है कि वो रहेंगे या नहीं रहेंगे। कहीं वो ईडी के डर से और उनका जो प्रधानमंत्री का सपना चकनाचूर हुआ उसके डर से। आप bihar का नेतृत्व कर रहे हैं, bihar के मुखिया हैं, मुख्यमंत्री हैं, इसका मतलब ये नहीं कि पूरा देश आपको स्वीकार कर ले। और वो चाहते थे कि हमको प्रधानमंत्री का उम्मीदवार घोषित किया जाए, और उन्होंने उनको अगर नहीं घोषित किया गया, इस वजह से वो डर से उधर चले गए, ईडी के डर से चले गए।
मतलब वो कहीं ना कहीं उनको डर था कि ईडी इस बार शिकंजे में हमें भी लेता, इसलिए वो जाकर फिर से बीजेपी में शामिल हो गए।
बिल्कुल, वो जैसे ही शामिल हुए हैं, आपको परसों ही सरकार बनी है, एनडीए की सरकार बनी है।
जी।
और कल आप देखे होंगे कि रा, राजद के राष्ट्रीय अध्यक्ष आदरणीय लालू प्रसाद यादव जी के साथ में लगभग ग्यारह घंटे पूछताछ हुई ईडी की।
ईडी की ना।
वैसी परिस्थिति में जहां एक तरफ गरीबों के मसीहा, जो आज बहुजन, पिछड़ा, अति पिछड़ा, दलित, महादलित, शोषित सबके जो नेता हैं लालू प्रसाद यादव जी, वैसी स्थिति में है जिनका किडनी ट्रांसप्लांट हुआ है, सबको जानकारी होगी। उसके बाद में वैसी स्थिति में उनके साथ में ऐसा दुर्व्यवहार करना, ये कहीं ना कहीं हिंद मानसिकता की राजनीति को दर्शाता है, जो इससे साबित होता है कि ये बदले की भावना है, ये परेशान किया जा रहा है, बेवजह परेशान किया जा रहा है। और इसी का डर था हमारे मुख्यमंत्री nitishkumar जी का। इनका तो फितरत है कि नहीं एक के साथ में तो ये सही से कभी रह ही नहीं सकते हैं। कभी उनको धोखा दिया, कभी इनको धोखा दिया, कभी उनको धोखा दिया। और आधों का इनका बयान अभी भी आप सुने होंगे तो उनका पहला बयान था मिट्टी में मिल जाएंगे, भाजपा में नहीं जाएंगे, पुनः चले गए।
और अभी भी
दोबारा दोबारा महागठबंधन की सरकार बनी, फिर आपके जैसे मीडिया भाई ने उनसे सवाल किया कि सर आप तो बोले थे मिट्टी में मिल जाएंगे, भाजपा में नहीं जाएंगे, तो अब उन्होंने क्या बयान दिया, मर जाना कबूल है, मर जाना कबूल है, लेकिन भाजपा में नहीं जाएंगे।
कबूल है।
है कैसी कैसी अभद्र भाषा का प्रयोग किए। bihar के पूर्व मुख्यमंत्री जीतन राम मांझी जी के लिए उन्होंने सदन में जैसा शब्द का प्रयोग किया, जैसा अपमानित करने का काम किया, मैं तो चाहता हूं कि अगर यहाँ पे जीतन मांझी जी को अपने आप में उनको भी शर्म आनी चाहिए कि भरी सदन में bihar के पूर्व मुख्यमंत्री को वैसा शब्द से प्रयोग किया गया जो कि उनसे सीनियर हैं, उम्र में बड़े हैं, और उनको तुम ताम जैसी भाषाओं का, तुमको हम बना दिए, तुम कुछ नहीं था, तुम उस लायक नहीं था, तुम गधा हो, तुम क्या क्या नहीं शब्द का प्रयोग किए।
जी। बहुत सारे ऐसे वार्तालाप जो किए सदन में
और वैसी परिस्थिति में आज मांझी जी भी उसी के साथ हैं।
उनके साथ है।
ये बेवकूफ़ जनता को बनाने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन bihar की जनता इतनी बेवकूफ़ नहीं है, वो सब कुछ समझ गई है, अब तो पूरी तरह से जान गई है। हमारे राज्य के युवाओं को, पूरे देश के युवाओं को सबसे ज़्यादा अभी अगर किसी चीज़ की ज़रूरत है तो रोज़गार की ज़रूरत है।
जी।
और आपने देखा कि कुछ ही महीनों में पूर्व डिप्टी सीएम tejashwiyadav जी ने शिक्षक की जो बहाली निकाले, मेडिकल में जो बहाली निकाले, आज कितने लोगों का रोजगार मिला।
जी बिल्कुल देखे।
उसी पहलू पे तो आगे बढ़ रहे थे। और यही नहीं चाह रहे nitishkumar, ये नहीं चाह रहे कि युवाओं को रोजगार मिले, और बीच में वो अलग हुए और इससे कहीं ना कहीं प्रभावित हुई बेरोजगारी का।
सर इसमें अभी नवादा में कुछ दिन पहले आए थे अमित शाह, वो बोले थे nitishkumar के लिए हर दरवाज़ा बीजेपी के लिए बंद है, और फिर दरवाज़ा भी खुल गया, मुख्यमंत्री भी बन गया और फिर से bihar में बीजेपी का सरकार आ गया। तो इस पे आपका क्या ख्याल है, क्या बोलना चाहेंगे?
देखिए, वो लोग सत्ता के लिए कुछ भी कर सकते हैं। याद होगा आपको 2014 में काला धन वापस लाने की बात हुई थी, और पंद्रह पंद्रह लाख रुपए सभी के खाते में
जी। हर अकाउंट में जनधन खाता योजना कराया गया था।
मिलेगा, पंद्रह पंद्रह लाख।
जी।
उसी को अमित शाह जी ने क्या बोला, ये तो चुनावी जुमला था। जब वो अपने स्टेटमेंट पे और हमारे प्रधानमंत्री जी के स्टेटमेंट जो उन्होंने दिया उसको जुमला करार दिया, और इसी नवादा की धरती हिस्सों में उनका आगमन हुआ था, तो उन्हें स्पष्ट रूप से कहा था कि मैं स्पष्ट रूप से कह देना चाहता हूं कि nitish.kumar के लिए भाजपा का दरवाजा हमेशा के लिए बंद है, दोबारा कभी सपना भी ना सोचे कि मेरे साथ में वो आएंगे। क्या हुआ है?
फिर से दरवाजा खुल गया सर।
खुला हुआ ही है और उस दरवाजा से कब वो निकल जाएंगे ये भी नहीं पता है।
छह महीना के बाद फिर ये गठबंधन टूटेगा, तो क्या लग रहा है ये बात सही है? बार बार इसी तरह होते रहेंगे? ये तो नौवें बार मुख्यमंत्री का शपथ लिए हैं।
छह महीना, हमको तो ये भी डाउट हो रहा है कि छह सप्ताह भी ना चले, छह सप्ताह भी ना चले, इनका कोई भरोसा है ही नहीं। इसमें bihar की विकास का जो एक गति थी उसमें रुकावट आई। तमाम विभाग के मंत्रालय जिनके पास था उनके अनुसार कार्य चल रहा था, पुनः उसमें रुकावट आई, फिर चेंजिंग होगी, फिर विस्तार पूर्वक काम किया जाएगा, तो निश्चित है कि विकास का काम में बाधा आएगा।
सर जैसे अगर बार बार ये जैसे इस तरह कर रहे हैं तो क्या इसमें खर्चा नहीं होता है? इसमें bihar के जितने भी जनता है, क्या ये तो उनका पैसा जा रहा है, इस पे जनता का कुछ करना चाहिए कि नहीं? सरकार को देख कर जैसे आने वाला भी इलेक्शन है 2025 में फिर से होगा, तो क्या लग रहा है 2025 में किनकी सरकार आएगी कि nitish.kumar का क्या होगा उस पर?
देखिए, हमेशा जब भी इस तरह की बातें होती है, इस तरह की घटना होती है, तो उसमें खर्च होता है। खर्च होता है राज्य सरकार के कोटे का जो पैसा होता है, उसमें पूरे bihar की जनता का पैसा है किसी व्यक्ति विशेष का पैसा वो नहीं है।
जी।
bihar का खजाना में जो भी पैसा है वो हर एक व्यक्ति का हो, हर एक व्यक्ति का वो टैक्स का लगा हुआ है, चाहे वो किसान हो, हर नागरिक का है।
उसका हकदार हर नागरिक होता है सर। जी।
और उस पैसा को दुरुपयोग कर रहे हैं, जो देख रही है जनता, जनता देख रही है। और वो निश्चित है कि इसका जवाब 2025 में बहुत अच्छे तरीके से देगी। और आप याद रखिएगा, और आपके चैनल के माध्यम से मैं बोल रहा हूं, और आपका ये वीडियो अगर रहा उस पर तो दोबारा जरूर रिप्लाई कीजिएगा और इसको रिपीट करवाइएगा कि 2025 में जेडीयू नाम का कोई पार्टी रहेगा ही नहीं।
मतलब सबसे बड़ी बात 2025 में क्या बोले, एक बार फिर से रिपीट कीजिएगा।
2025 में जेडीयू नाम का कोई पार्टी ही नहीं रहेगा, वो भाजपा है, बीजेपी बड़का झुट्टा पार्टी, और सबको निकल गया है।
मतलब कहीं हाँ, पार्टी,
और आपके जो मांझी जी हैं ये 2024 में ही खत्म हो जाएंगे।
हाँ
हम, हम सेकुलर जो है ना, हम इसका अता पता भी नहीं होगा।
जी,
एक वीआईपी पार्टी हुआ करता था, याद है आपको?
अब वहाँ याद है, 3-4 सीट पे अटका रहता था हमेशा।
सहनी जी का कहाँ गए हो?
जी, मुकेश सहनी जी का।
कहाँ का नीति है? जिस गठबंधन में, जिस एनडीए सरकार में उनका समर्थन था, उन्हीं के सभी विधायक को अपने में शामिल करके उनको खत्म कर दिए।
जानते होंगे सम्राट चौधरी, वो बोले थे जब तक हम nitishkumar को सत्ता से नहीं हटाएंगे हमारा पगड़ी और मुरेठा एकदम खुलेगा नहीं। और अभी दोनों साथ में कुर्सी पर बैठते हैं डिप्टी सीएम बनकर, इस पे क्या ख्याल है उनके बारे में?
<laughs> देखिए, भाजपा में बोलने से, चिल्लाने से पद मिलता है भाजपा में। और सम्राट चौधरी जी बांध के घूम रहे थे मुरेठा और अभी बन गए nitishkumar के लंगोटा।
जी, अभी बन गए ना, सामने बैठते हैं, डिप्टी सीएम है।
वही बोल रहे हैं ना, एक बार बोले थे कि जब तक नहीं हम ये मुरेठा खोलेंगे जब तक nitishkumar को गद्दी से नहीं हटा देंगे।
जी, नहीं हटाए,
और आज उसी nitishkumar का मुरेठा वाला आदमी जो है वो लंगोटा पकड़ के बैठा है, यानी डिप्टी सीएम बना हुआ है ना।
डिप्टी सीएम बना हुआ है जी,
क्या अस्तित्व है, किन की बात कर रहे हैं आप? अगर उनके पास अस्तित्व था तो समझौता नहीं करते, चाहे उनको पार्टी छोड़ना पड़ता, या फिर वो जो उन्होंने कसम खाई थी अपना कि हम मुरेठा नहीं खोलेंगे, खोल दे, bihar की जनता के सामने समर्पण कर दे, आत्मसमर्पण कर दे कि नहीं हमसे जो गलती हो गई अब हम इन्हीं के नीचे रहना है।
नीचे रहना है। मतलब bihar के जनता के बीच आकर फिर से वो माफी मांगे कि जो हम कमेंटमेंट किए थे उस पर हम खरे नहीं उतरे हैं, हम nitishkumar के साथ हैं।
बिल्कुल। और ये लोग जो हैं सिर्फ और सिर्फ द्वेष की राजनीति कर रहे हैं और इससे पूरे bihar का नाम धूमिल हो रहा है। और पूरे bihar के नौजवानों को जिस एक तरफ आशा भरी निगाह से सरकार को देख रही थी, अब महागठबंधन की सरकार ने सभी युवाओं को एक रोजगार देने का काम किया और विस्तृत पैमाने पर रोजगार दिया जा रहा था। और बीच में जो ये धोखा दिया गया nitishkumar की तरफ से, या आने वाले समय में पूरे bihar के नौजवान एक होकर के इसका जवाब देंगे।